हेलो, मैं कुंदन सिंह, फिर से मेरे YouTube channel TVL coaching में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आपने थंबनेल देखा ही होगा, थंबनेल में जो देखा है उसी के बारे में हम डिस्कस करेंगे। इस वीडियो में NCERT Bihar board जो भूगोल का किताब है, उस किताब का वन बाय वन चैप्टर करके जो भी चैप्टर में objective questions दिया हुआ है, उस objective questions का हम अध्ययन करेंगे। यानी कहने का मतलब ये कि जितना भी चैप्टर है और उस चैप्टर में जो भी objective questions है चैप्टर के अनुसार, उसी सभी क्वेश्चन को हम बारी बारी से देखेंगे। बुक का नाम है भारत संसाधन एवं उपयोग, मतलब ये भूगोल का बुक है। अब भूगोल के बुक में जितना भी क्वेश्चन है उसका बारी बारी से हम अध्ययन करेंगे। अध्ययन कराने से पहले मैं आपको एक बात बता देना चाहूँगा, यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक कीजिए, अधिक से अधिक अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। तो जैसा कि स्क्रीन पर फर्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, फर्स्ट क्वेश्चन है कोयला किस प्रकार का संसाधन है। तो बात करें कोयला की, तो कोयला जो है, कोयला सवाल है, कोयला किस प्रकार का संसाधन है। तो कोयला जो है अनवीकरणीय संसाधन है। देखिए नवीकरणीय का मतलब होता है कि फिर से प्राप्त हो जाएगा और अनवीकरणीय का मतलब होता है फिर से प्राप्त नहीं होगा। तो कोयला जो है अनवीकरणीय संसाधन है क्योंकि इसको फिर से पुनः प्राप्त नहीं किया जा सकता है। तो ये, ये जो क्वेश्चन है, इस, इस क्वेश्चन में दिमाग लगाना है, ध्यान से देखना है। नवीकरणीय मतलब फिर से अब नए रूप में आ जाएगा और नवीकरणीय का मतलब फिर से नए रूप में नहीं आएगा। तो कोयला जो है अनवीकरणीय संसाधन है। बात करते हैं दूसरे प्रश्न की, तो दूसरा प्रश्न हमारा है सौर ऊर्जा निम्नलिखित में से कौन सा संसाधन है। तो सौर ऊर्जा जो है, सनलाइट जो है, सनलाइट जो है यह पुनः प्रतियोगी संसाधन है क्योंकि सौर ऊर्जा को हम फिर से प्राप्त कर सकते हैं। कल भी सूर्य भगवान उगे थे, आज भी उगेंगे और परसों भी उगेंगे। तो सौर ऊर्जा जो है पुनः मतलब फिर से पूर्ति योग्य, मतलब फिर, फिर से इसको यूज में ला सकते हैं। बात करें अगले प्रश्न की, तो अगला प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है।
सवाल है, तट रेखा से कितने किलोमीटर क्षेत्र सीमा अपवर्जक आर्थिक क्षेत्र कहलाते हैं? तो इसका ऑप्शन हो जाएगा दो सौ एन एम। दो सौ नैनोमीटर तक जो क्षेत्र होते हैं उसको हम सीमा अपवर्जक क्षेत्र कहते हैं। उस क्षेत्र पर मतलब पूरे विश्व का अधिकार होता है, देश के सभी लोग उस वहाँ पर जा सकते हैं। चौथा प्रश्न है, डाकुओं की अर्थव्यवस्था का संबंध है। तो यहाँ पे डाकुओं की अर्थव्यवस्था किसे कहते हैं, ध्यान से सुनिए। वैसा व्यक्ति जो आवश्यकता से अधिक संसाधनों का उपयोग करता है वो अर्थव्यवस्था का डाकू कहलाता है। मतलब वैसा व्यक्ति जो किसी वस्तु का प्रयोग आवश्यकता से अधिक करता है उसको हम अर्थव्यवस्था का डाकू कहते हैं। तो यहाँ पर सवाल पूछ रहा है, डाकुओं की अर्थव्यवस्था का संबंध किससे है? तो संसाधनों के अनियोजित विध्वंस से है। मतलब नियोजित नहीं, अनियोजित, मतलब आवश्यकता से अधिक खर्च करता है। मतलब ऐसा व्यक्ति जो वस्तु को, संसाधन को आवश्यकता से अधिक खर्च करता है उसको हम डाकुओं की अर्थव्यवस्था कहते हैं। इस ये इस एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन पाँच नंबर है, समुद्री क्षेत्र में राजनैतिक सीमा के कितने किलोमीटर क्षेत्र तक राष्ट्रीय संपदा निहित है? तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका आंसर हो जाएगा उन्नीस दशमलव दो किलोमीटर। मतलब समुद्री क्षेत्र में राजनैतिक सीमा के उन्नीस दशमलव दो किलोमीटर जो क्षेत्र होते हैं राष्ट्रीय संपदा के अंतर्गत आते हैं। हाँ, तो अगला एक्सरसाइज का फर्स्ट क्वेश्चन है, पंजाब में भूमि निम्नीकरण का मुख्य कारण क्या है? पंजाब में जो भूमि का निम्नीकरण होता है उसका मुख्य कारण क्या है? तो इसका मुख्य कारण अधिक सिंचाई है। मतलब वे लोग आवश्यकता से अधिक सिंचाई करते हैं जिसके कारण भूमि का निम्नीकरण होता है। दूसरा क्वेश्चन है, सोपानी कृषि किस राज्य में प्रचलित है? तो सोपानी कृषि जो है वह उत्तराखंड में प्रचलित है। सोपानी कृषि कृषि जो है वह उत्तराखंड में काफ़ी प्रचलित है। बात करते हैं अगले प्रश्न की। तो अगला प्रश्न है, मरुस्थलीय मृदा का विस्तार निम्नलिखित में से कहाँ है? तो मरुस्थलीय मृदा का मतलब रेत ही रेत। तो हमको मालूम है संसार का सबसे बड़ा मरुस्थल कहाँ है? तो सहारा में है, जो अफ्रीका में है। और भारत का सबसे बड़ा मरुस्थल कहाँ है? तो राजस्थान में है। तो सवाल है मरुस्थलीय मृदा का सबसे अधिक विस्तार कहाँ है? तो इसका गुड ऑप्शन हो जाएगा राजस्थान।
चौथा प्रश्न है, मेढक के प्रजनन को नष्ट करने वाला रसायन कौन है? मतलब कौन ऐसा रसायन है जो मेढक के प्रजनन को नष्ट कर देता है? तो इसका गुड ऑप्शन होगा एंड्रीन जो है, एंड्रीन जो है मेढक के प्रजनन को नष्ट करने वाला रसायन है। पांचवा प्रश्न है और इस चैप्टर का भी लास्ट क्वेश्चन है, काली मिट्टी का दूसरा नाम क्या है? तो काली मिट्टी को हम रेगुर मिट्टी भी कहते हैं। और इसके अलावा काली मिट्टी को हम रेगुर मिट्टी भी कहते हैं और काली कपासी मिट्टी भी कहते हैं, काली कपासी मिट्टी भी कहते हैं। नेक्स्ट एक्सरसाइज का अगला प्रश्न है, पहला प्रश्न है, बृहद क्षेत्र में जल की उपस्थिति के कारण पृथ्वी को क्या कहते हैं? मतलब अधिक क्षेत्र में जल की उपस्थिति के कारण पृथ्वी को क्या कहते हैं? पृथ्वी पर चार भाग में पानी है और एक भाग में भूमि है। तो सवाल है कि अधिक पृथ्वी पर अधिक पानी ही है तो जिसके कारण हम पृथ्वी को क्या कहते हैं? तो पृथ्वी को हम नीला ग्रह कहते हैं। अधिक पानी के कारण ना जब हम अंतरिक्ष से देखते हैं, आकाश से देखते हैं तो पृथ्वी का रंग नीला दिखाई देता है, इसलिए पृथ्वी को हम नीला ग्रह कहते हैं। दूसरा प्रश्न है, कुल जल का कितना परसेंट भाग महासागरों में निहित है? तो कुल जल का छियानवे दशमलव छः परसेंट जो भाग है वह महासागरों में निहित है। तीसरा प्रश्न है, देश के बांधों को किसने भारत का मंदिर कहा है? अब इस क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जो देश के जो बांध है वो बांध नहीं रहेंगे तो बहुत प्रॉब्लम खड़ी होगी, इसलिए पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने, अंकल जी ने देश के बांधों को भारत का मंदिर कहा था। अगला प्रश्न है, प्राणियों के शरीर में कितना परसेंट जल होता है? तो प्राणियों के शरीर में 65% जल होता है। हम बायोलॉजी पढ़ेंगे तो यहाँ पर प्राणी की जगह मनुष्य की बात आएगी तो हम 70% पर ठीक करेंगे, लेकिन प्राणियों के शरीर की बात आएगी भूगोल में तो हम 65% पर टिक करेंगे। 65% हमारा गुड ऑप्शन होगा। पांचवा प्रश्न है, बिहार में अति जल दोहन से किस तत्व का संकेंद्रण बढ़ा है? मतलब बिहार में अत्यधिक जल आ, आ, का मतलब विदोहन होने से किस तत्व का मतलब बढ़ा है? तो इसका गुड ऑप्शन होगा हमारा आर्सेनिक होगा। क्या होगा? आर्सेनिक। आर्सेनिक बढ़ गया है। बात करें अगले प्रश्न की, जो अगला चैप्टर से है, फर्स्ट क्वेश्चन है, भारत में 2001 में कितने परसेंट भौगोलिक क्षेत्र में वन का विस्तार था? तो दो हज़ार सन 2001 की बात की जा रही है, भारत में कितने परसेंट भौगोलिक क्षेत्र में वन का विस्तार था? तो इसका गुड ऑप्शन हो जाएगा उन्नीस दशमलव दो सात, मतलब उन्नीस दशमलव दो सात परसेंटेज भाग में ही भारत में वन का विस्तार था, यानी सौ परसेंट में से लगभग बीस परसेंट जंगल था और अस्सी परसेंट में अदर चीज था। दूसरा क्वेश्चन है, वन स्थिति रिपोर्ट के अनुसार भारत में वन का विस्तार है। वन स्थिति रिपोर्ट के अनुसार भारत में वन का विस्तार कितना है? तो लगभग है बीस दशमलव छः जीरो परसेंट है। यानी वन स्थिति रिपोर्ट के अनुसार भारत में जंगल कितना है? बीस दशमलव छः जीरो परसेंट है, लेकिन दो हज़ार एक के अनुसार कितना है? उन्नीस दशमलव दो सात, मतलब एक का अंतर है लगभग में। अगला प्रश्न है तीसरे नंबर, बिहार में कितने परसेंटेज भौगोलिक क्षेत्र पर वन का विस्तार है? तो बिहार की बात की जाए तो बिहार में लगभग <clears throat> बीस परसेंट भाग में क्या है? वन का फैलाव है और अस्सी परसेंट भाग में अदर चीज है। चौथा प्रश्न है, पूर्वोत्तर राज्यों के एक सौ अट्ठासी आदिवासी जिलों में देश के कुल क्षेत्र का कितना परसेंटेज वन है? ये चारों क्वेश्चन वन से रिलेटेड है, चारों में से जरूर एक न एक कोई आएगा, ध्यान से देखिए। पूर्वोत्तर राज्यों के एक सौ अट्ठासी आदिवासी जिलों में देश के कुल क्षेत्र का कितना परसेंटेज वन है? तो इसका गुड ऑप्शन हो जाएगा साठ दशमलव एक एक परसेंट जो है वन है। बात करें अगले प्रश्न की, तो अगला प्रश्न है, है निम्नलिखित किस राज्य में वन का सबसे अधिक विस्तार है? सवाल है किस राज्य में वन का सबसे अधिक विस्तार है? तो एमपी जो है मध्य प्रदेश है, मध्य प्रदेश में सबसे अधिक वन है, इसलिए हम मध्य प्रदेश पर टिक करेंगे। अगला प्रश्न है, वन संरक्षण एवं प्रबंधन की दृष्टि से वनों को कितने भागों में बांटा गया है? तो वन संरक्षण एवं प्रबंधन की दृष्टि से वनों को तीन भागों में बांटा गया है। सातवां प्रश्न है, सन उन्नीस सौ इक्यावन से 1980 तक लगभग कितना वर्ग किलोमीटर वन क्षेत्र कृषि भूमि में परिवर्तित हो गया? मतलब इक्यावन से अस्सी की बात की जा रही है, इक्यावन से अस्सी तक में कितना वन क्षेत्र खेती में विलीन हो गया? तो लगभग छब्बीस हजार दो सौ वर्ग किलोमीटर चारों तरफ से इतना वन जो था कृषि में परिवर्तित हो गया। क्यों? जनसंख्या के कारण।
आठवां प्रश्न है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, संविधान की धारा 21 का संबंध किससे है? तो संविधान के जो, जो धारा 21 है, अनुच्छेद जो 21 है, उसका संबंध जो है वन्य जीवों तथा प्राकृतिक संसाधनों के संरक्षण से। यानी संविधान की धारा 21 कहता है कि जंगली जानवर को बचाओ और प्राकृतिक संसाधन, प्राकृतिक जितनी भी वस्तु है उनको बचा कर रखना है। अगला प्रश्न है, एफ ए ओ की वानिकी रिपोर्ट के अनुसार 1948 में विश्व के कितने हेक्टेयर भूमि पर वन का विस्तार था? तो इसका गुड आंसर होगा चार अरब हेक्टेयर पर वन का विस्तार था। दसवां प्रश्न है, प्राकृतिक संसाधनों के संरक्षण उन्नीस सौ अड़सठ में कौन सा कन्वेंशन हुआ था? तो इसका गुड ऑप्शन होगा अफ्रीकी कन्वेंशन हुआ था। कौन सा कन्वेंशन हुआ था? अफ्रीकी कन्वेंशन। अगला प्रश्न है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इनमें से कौन ऐसा जीव है जो केवल भारत में ही पाया जाता है? तो डॉल्फिन जो है, डॉल्फिन ये हवा में छलांग भी लगाती है, इसको भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव भी कहा जाता है। डॉल्फिन ही एक ऐसी मछली है, ऐसी जीव है जो सिर्फ भारत में पाई जाती है, अदर किसी कंट्री में नहीं पाई जाती है। अगला प्रश्न है, भारत का राष्ट्रीय पक्षी है। तो भारत का राष्ट्रीय पक्षी मोर है, जिसको संस्कृत में मयूर भी कहते हैं। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, मैंग्रोव्स का सबसे अधिक विस्तार कहाँ है? तो मैंग्रोव जो वन है उसका सबसे अधिक विस्तार सुंदरवन डेल्टा में है। चौदह नंबर क्वेश्चन है, टेक्सोल का उपयोग होता है। तो टेक्सोल जो है यह एक औषधि है जिसका उपयोग कैंसर में होता है। टेक्सोल एक औषधि है जिसका प्रयोग कैंसर के उपचार में होता है, रोकथाम में होता है। लास्ट पंद्रह नंबर क्वेश्चन है इस चैप्टर का, चरक का संबंध किस देश से था? तो चरक जो है यह आयुर्वेदिक आयुर्वेदिक के जनक हैं। जो भी आयुर्वेदिक दवाई होती है सबसे पहले इन्होंने ही उसका गठन किया था। तो चरक का जो संबंध है भारत से है, ये भारत के रहने वाले। मात्र एक ही वीडियो में, मात्र एक ही इस वीडियो में भूगोल का पूरा वन बाय वन चैप्टर करके objective questions दिया हुआ है। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इसको देखने के बाद आपके लिए हम हम इतिहास, भूग, इतिहास, जीव विज्ञान, फिजिक्स, केमिस्ट्री सब लाएंगे बारी बारी से। और यह अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि एक ही वीडियो में पूरा भूगोल का निचोड़ है। फर्स्ट क्वेश्चन है अगले चैप्टर का, भारत में लगभग कितने खनिज पाए गए हैं? तो भारत में कुल मिलाकर सौ खनिज पाए गए हैं, सौ खनिज पाए गए हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, टिक कीजिएगा।
अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा लोह युक्त खनिज है? लोह युक्त खनिज का मतलब जिससे लोहा प्राप्त होता है। तो हेमाटाइट, मैग्नेटाइट और लिग्नाइट को हम क्या कहते हैं? लोह युक्त खनिज कहते हैं। तो इनमें से चूज चूज करना है हमको, इनमें से कौन ऐसा खनिज है? सॉरी, क्वेश्चन ये गलत लग रहा है। इनमें से कौन लोह युक्त खनिज का उदाहरण है? यहाँ पर नहीं होना चाहिए, तो नहीं, लोहित खनिज का उदाहरण नहीं है, तो मैग्नीज जो होगा इसका गुड ऑप्शन होगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन अधात्विक खनिज है? खनिज, धात्विक खनिज में धातु की का अंश होता है और अधात्विक खनिज में अधातु का अंश होता है। तो सवाल है इनमें से कौन ऐसा धात खन पदार्थ है जो अधात्विक खनिज है? तो इसका गुड ऑप्शन होगा अभ्रक जो है, अभ्रक अधातु के मिलने से बना है, इसलिए अभ्रक जो है अधात्विक खनिज है। बाकी सब में धातु का अंश होता है, बाकी सब धात्विक खनिज है। चौथा क्वेश्चन है, किस खनिज को उद्योगों की जननी कहते हैं? तो लोहा को जो, लोहा को हम उद्योगों की जननी कहते हैं, क्योंकि कोई भी ऐसा उद्योग नहीं है, कोई भी ऐसा फैक्ट्री कंपनी नहीं है जिसमें लोहा का प्रयोग न किया जाए, इसलिए लोहा को उद्योगों की जननी कहते हैं। पांचवा क्वेश्चन है, इनमें से कौन लोह अयस्क का एक उदाहरण है? लोह अयस्क का मतलब लोहा की का अंश हो, तो लोह अयस्क को तीन भागों में बांटा गया है, हेमाटाइट, लिग्नाइट और मैग्नेटाइट। तो इसमें जो है हमारा गुड ऑप्शन हो जाएगा हेमाटाइट जो है यह एक लोह अयस्क है, बाकी सभी नहीं है। छठा प्रश्न है, कौन भारत का सबसे बड़ा लौह उत्पादक राज्य है? तो कर्नाटक जो है, कर्नाटक में सबसे अधिक लौह उत्पादन किया जाता है, लोहा का निर्माण होता है। सातवां प्रश्न है, छत्तीसगढ़ भारत का कितना परसेंटेज लोहा अयस्क उत्पादन करता है? तो छत्तीसगढ़ जो है 20% अकेले ही 20% लोहा का उत्पादन करता है, 80% अदर स्टेट करता है। आठवां प्रश्न है, मैंगनीज उत्पादन में भारत का विश्व में क्या स्थान है? तो मैंगनीज उत्पादन में भारत का विश्व में जो स्थान है वह पांचवा है, सॉरी चौथा है, चौथा।
एक टन इस्पात बनाने में कितना मैंगनीज का उपयोग होता है? तो एक टन इस्पात बनाने में मैंगनीज का उपयोग 10 केजी होता है। अगला प्रश्न है, उड़ीसा किस खनिज का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है? तो उड़ीसा जो है वह मैंगनीज का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, अल्युमिनियम बनाने के लिए किस खनिज की आवश्यकता पड़ती है? तो अल्युमिनियम बनाने के लिए बॉक्साइट जो खनिज है इसकी आवश्यकता पड़ती है। देश में तांबे का कुल कितना भंडार है? तो हमारे देश भारत में कुल तांबे का लगभग सवा सौ करोड़, सवा सौ करोड़ टन, टन, टन भंडार है। अगला प्रश्न है, बिहार झारखंड में देश का कितना परसेंटेज अभ्रक का उत्पादन होता है? मतलब बिहार और झारखंड दोनों मिलकर देश का कितना परसेंटेज अभ्रक का निर्माण करते हैं? तो ये दोनों मिलकर 80% अभ्रक का निर्माण करते हैं, बाकी 20% में अदर स्टेट्स हैं। लास्ट चैप्टर का लास्ट क्वेश्चन है 14 नंबर, सीमेंट उद्योग का सबसे प्रमुख कच्चा माल क्या है? तो सीमेंट उद्योग जो है इसका सबसे प्रमुख कच्चा माल चूना पत्थर है। चूना पत्थर से ही हम सीमेंट बनाते हैं। और एक बात और, चूना पत्थर का प्रयोग चीनी उद्योग में भी किया जाता है। चीनी बनाने में भी चूना पत्थर का प्रयोग किया जाता है। यदि चूना पत्थर चीनी में ना मिलाया जाए तो चीनी थोड़ा सा टेम्परेचर पर गल जाएगी, पिघल जाएगी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट चैप्टर के नेक्स्ट क्वेश्चन पर, किस राज्य में खनिज तेल का विशाल भंडार है? तो असम जो है, असम में खनिज तेल का विशा-, विशाल भंडार है। असम जो है खनिज तेल के लिए भारत में फेमस है। दूसरा क्वेश्चन है, भारत के किस स्थान पर पहला परमाणु ऊर्जा केंद्र स्थापित किया गया था? तो भारत के कौन ऐसा पहला जगह है जहां पर परमाणु ऊर्जा केंद्र स्थापित किया था? तो इसका गुड ऑप्शन होगा तारापुर। तारापुर में ही आ, सबसे पहले परमाणु ऊर्जा केंद्र स्थापित किया गया था। अगला प्रश्न है, कौन सा ऊर्जा स्रोत अनवीकरणीय है? अनवीकरणीय का मतलब फिर से प्राप्त नहीं हो सकता है। तो आ, कोयला जो है, इसमें कोयला जो है अनवीकरणीय संसाधन है, इसको फिर से प्राप्त नहीं किया जा सकता है। कोयला जब जल जाएगा तो राख बचेगा, दोबारा कोयला थोड़ी आएगा।
लेकिन जल जल चक्र से फिर वापस आ जाएगा। सूर्य भगवान अगले दिन फिर आ जाएंगे, हवा भी फिर से बहने लगेगी, लेकिन कोयला फिर से नहीं आएगा, इसलिए कोयला अनवीकरणीय संसाधन है। अगला क्वेश्चन है, प्राथमिक ऊर्जा का उदाहरण नहीं है। इनमें से कौन प्राथमिक ऊर्जा का उदाहरण नहीं है? तो फर्स्ट टाइम कोयला निकालते हैं, प्रयोग करते हैं, प्राकृतिक गैस निकालते हैं, प्रयोग करते हैं, <clears throat> पेट्रोलियम निकालते हैं, प्रयोग करते हैं, लेकिन बिजली को बनाने के लिए कई चरणों से जाते हैं, इसलिए बिजली जो है, विद्युत जो है, प्राथमिक ऊर्जा का उदाहरण नहीं है, बाकी तीनों प्राथमिक ऊर्जा का उदाहरण है। पांचवा प्रश्न है, ऊर्जा का गैर पारंपरिक स्रोत है। पारंपरिक का मतलब परंपरा से चलते आ रहा है, और गैर पारंपरिक का मतलब अभी अभी आया है। तो ऊर्जा का गैर पारंपरिक स्रोत इनमें से कौन है? तो कोयला तो पुराना ही है, पेट्रोलियम भी पुराना है, बिजली भी पुराना है, सौर ऊर्जा जो है अभी नया आया है, इसलिए सौर ऊर्जा जो है ऊर्जा का गैर पारंपरिक स्रोत है। छठा प्रश्न है, गोंडवाना समूह के कोयले का निर्माण कब हुआ था? तो गोंडवाना जो समूह है वहाँ कोयले का निर्माण सर्वप्रथम बीस करोड़ बीस करोड़ वर्ष पहले हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में कोयले का सर्वप्रमुख उत्पादक राज्य कौन है? मतलब सबसे अधिक भारत में कौन ऐसा राज्य है जो अधिक कोयला का उत्पादन करता है? तो झारखंड जो है, भारत में सबसे अधिक झारखंड में कोयला होता है। अगला प्रश्न है, सर्वोत्तम कोयले का प्रकार कौन है? मतलब सबसे बढ़िया कोयला कौन है? तो एंथ्रासाइट जो है सबसे बढ़िया कोयला है। ये इस पर बहुत सारे सवाल आता है, objective थोड़ा ध्यान से सुनिए। एंथ्रासाइट को, कोयला जो है, कोयला चार प्रकार के होते हैं, एंथ्रासाइट, लिग्नाइट, पीट और बिटुमिनस। तो एंथ्रासाइट जो है सबसे बढ़िया कोयला है और बिटुमिनस जो है सेकेंड नंबर पर आता है, और भारत में सबसे अधिक बिटुमिनस प्रकार का कोयला है। और लिग्नाइट जो है थर्ड क्वालिटी का कोयला है, और पीट को हम घटिया क्वालिटी का कोयला कहते हैं। मतलब जिस कोयला में कार्बन की मात्रा अधिक होगी वह कोयला अच्छा होगा, और जिस कोयला में कार्बन की मात्रा कम होगी वह कोयला घटिया होगा। और बढ़िया क्वालिटी का जो कोयला होता है वह धुआं कम और उष्मा अधिक देता है, लेकिन जो पीट जो है यह अधिक धुआं देता है, उष्मा बहुत कम देता है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, मुंबई हाई क्यों प्रसिद्ध है? मुंबई हाई क्यों प्रसिद्ध है? तो मुंबई हाई जो है पेट्रोलियम, मुंबई हाई पेट्रोलियम यानी खनिज तेल हेतु बहुत ही फेमस है। अगला प्रश्न है, भारत का प्रथम तेल शोधक कारखाना कहाँ स्थित है? तो भारत का जो प्रथम तेल शोधक कारखाना है, तेल शोधक का मतलब तेल को शुद्ध करने वाला जो कारखाना है, वो सर्वप्रथम असम के डिगबोई में स्थित हुआ था। इलेवन नंबर क्वेश्चन है, प्राकृतिक गैस किस खनिज के साथ पाया जाता है? जो प्राकृतिक जो गैस है वह पेट्रोलियम के साथ पाया जाता है। अगला प्रश्न है, भाखड़ा नंगल परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो भाखड़ा नंगल जो परियोजना है वह सतलज नदी पर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दक्षिण भारत की सबसे बड़ी नदी घाटी परियोजना कौन है? तो दक्षिण भारत की सबसे बड़ी नदी घाटी परियोजना तुंगभद्रा है। कौन है? तुंगभद्रा। अगला प्रश्न है, ताप विद्युत केंद्र का उदाहरण है। इनमें से कौन ताप विद्युत केंद्र का उत्पाद उदाहरण है? तो ऑप्शन नंबर ख जो होगा, बरौनी जो होगा, यही इसका गुड ऑप्शन होगा। यूरेनियम का प्रमुख उत्पादक स्थल है। तो जादूगोड़ा जो है, जादूगोड़ा याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जादूगोड़ा यूरेनियम का प्रमुख उत्पादक स्थल है। एशिया का सबसे बड़ा परमाणु विद्युत गृह कहाँ है? तो एशिया का सबसे बड़ा परमाणु विद्युत गृह तारापुर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य में सौर ऊर्जा के विकास की सर्वाधिक संभावनाएं हैं? तो इसका आंसर होगा राजस्थान जो है, राजस्थान में सबसे अधिक सौर ऊर्जा का विस्तार है, क्योंकि यहाँ पर यहाँ पर रेगिस्तान है, बहुत गर्मी पड़ती है। ज्वारीय एवं तरंग ऊर्जा उत्पादन हेतु भारत के अधिक अनुकूल परिस्थितियाँ कहाँ पाई जाती है? तो ये लास्ट क्वेश्चन है, जिसका ऑप्शन होगा खंभात की खाड़ी में। सवाल को सही से समझिए, जरूर आएगा। इनमें से कौन औद्योगिक अवस्थिति के कारक नहीं है? मतलब इनमें से कौन ऐसा ऑप्शन है जो उद्योग में, कंपनी में, कारखाना में नहीं आता है? तो बाजार को तो आना पड़ेगा, पूंजी को भी आना पड़ेगा, ऊर्जा भी लगाना पड़ेगा। तो जनसंख्या जो है इसमें, इसे गुड ऑप्शन होगा। अगला प्रश्न है, भारत में सबसे पहले स्थापित लौह इस्पात कंपनी इनमें से कौन थी? तो भारत की सबसे पहले जो लोहा बनाने वाली और इस्पात बनाने वाली स्टील कंपनी थी, वह कौन थी? टिस्को थी। कौन थी? TISCO, Tata iron and steel company. Tata लौह इस्पात कंपनी जो थी, यह थी, जो कहाँ थी? जमशेदपुर में थी। अगला प्रश्न है, पहली आधुनिक सूती निम्न मिल मुंबई में स्थापित की गई थी, क्योंकि मतलब पहली आधुनिक सूती मिल जो थी मुंबई में स्थापित की गई थी, क्योंकि क्या कारण था? तो मुंबई एक पतन है, सही बात है। यह कपास उत्पादक क्षेत्र के निकट स्थित है, सही बात है। मुंबई में पूंजी उपलब्ध थी, सही बात है, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर जो डी है, डी पर टिक करेंगे, घ पर टिक करेंगे। चौथा प्रश्न है, निम्नांकित में से कौन उद्योग कृषि पर आधारित नहीं है? सूती वस्त्र का जो कच्चा माल होता है, कपास खेती से आता है। चीनी जो है का जो कच्चा माल ईख है, ये भी खेती से आता है। जूट वस्त्र का जो कच्चा माल जूट है, ये भी खेती से आता है। सीमेंट का जो कच्चा माल चूना पत्थर है, यह खेती से नहीं आता है, इसलिए इसलिए चौथा नंबर प्रश्न के सवाल का जो गुड ऑप्शन होगा सीमेंट पर हम टिक करेंगे। अगला प्रश्न है, हुगली औद्योगिक प्रदेश का केंद्र है। हुगली अवस्थिति औद्योगिक प्रदेश का केंद्र है, इसका गुड ऑप्शन क्या होगा? तो इसका गुड ऑप्शन होगा कोलकाता मेदिनीपुर। छठा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन उद्योग सार्वजनिक क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं? तो इसमें बोकारो लौह इस्पात जो उद्योग है यह सार्वजनिक क्षेत्र के अंतर्गत आएगा, बाकी सब नहीं आएगा। मतलब ये जो ये कंपनी जो है बोकारो लौह इस्पात उद्योग, ये सभी जगह है, लेकिन ये सभी जगह नहीं है, इसलिए ग ही सही ऑप्शन होगा। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन उपभोक्ता उद्योग है? इनमें से कौन उपभोक्ता उद्योग है? तो पेट्रो रसायन जो है उपभोक्ता उद्योग है, बाकी सब नहीं है। निम्नलिखित में से कौन छोटे पैमाने का उद्योग, मतलब छोटा बिजनेस है? तो, तो खिलौना उद्योग जो है छोटे पैमाने का उद्योग है, बाकी सब बड़ा उद्योग है। भोपाल गैस त्रासदी में किस गैस का रिसाव हुआ था? तो भोपाल में जो गैस त्रासदी हुई थी जिसमें बहुत लोग मारे गए थे, बहुत लोग अंधे भी हुए थे, यह घटना भोपाल में हुई थी। एक खाद कंपनी में हुई थी, कीटनाशक दवा बनाने वाली कंपनी में हुई थी। उस कंपनी में मिथाइल आइसोसाइनाइड गैस का रिसाव हुआ था।
अगला प्रश्न है, स्वतंत्रता प्राप्ति के समय देश में सड़कों की कुल लंबाई कितनी थी? मतलब जब हमको आज़ादी मिली थी उस टाइम सड़क की लंबाई कितनी थी? तो ऑप्शन नंबर जो ग है तीन दशमलव आठ आठ लाख किलोमीटर इतना ही लंबाई की सड़क थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पक्की सड़कों की लंबाई की दृष्टि से प्रथम स्थान पर कौन सा राज्य है? मतलब भारत में लगभग अट्ठाईस राज्य हैं जिनमें सबसे अच्छी और पक्की सड़क किस राज्य में अधिकांश है? तो महाराष्ट्र इसका गुड ऑप्शन होगा। बात करें तीसरा क्वेश्चन की, तो तीसरा क्वेश्चन पूछ रहा है निम्नलिखित में से कौन सड़कों का एक वर्ग नहीं है, मतलब सड़क का प्रकार नहीं है। तो इसका ऑप्शन जो होगा स्वर्णिम चतुर स्वर्णिम त्रिभुज जो राजमार्ग है यह सड़क का प्रकार नहीं है, बाकी ये तीनों है। चौथा प्रश्न है, भारत के किन शहरों में मेट्रो रेल सेवा उपलब्ध है? सवाल बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यह यह सवाल बार बार एग्जाम में रिपीट होता रहता है। सवाल है भारत के किन शहरों में मेट्रो रेल सेवा उपलब्ध है? तो इसका ऑप्शन नंबर जो आ, इसका ऑप्शन नंबर क जो होगा इसका राइट आंसर होगा। कोलकाता एवं दिल्ली में, कोलकाता एवं दिल्ली में मेट्रो रेल सेवा उपलब्ध है, बाकी सब में नहीं, जगह नहीं है। पांचवा प्रश्न है, किस वर्ष इंडियन एयरलाइंस को इंडियन नाम दिया गया? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 2005 में इंडियन एयरलाइंस को इंडियन नाम दिया गया। छठा प्रश्न है, भारतीय अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण का गठन किस वर्ष किया गया था? तो इसका गुड ऑप्शन उन्नीस सौ छियासी होगा। सातवां प्रश्न है, इंदौर पतन किस राज्य में हुआ था? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इंदौर जो पतन हुआ था वह तमिलनाडु राज्य में हुआ था। बात करें अगले प्रश्न की, अगला प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है, पूछ रहा है भारत को कुल कितने डाक क्षेत्रों में बांटा गया है? तो भारत को लगभग आठ डाक क्षेत्रों में बांटा गया है। अगला प्रश्न है, देश में कितने विशेष आर्थिक क्षेत्र विकसित है? तो हमारे यहाँ हमारे देश में कुल मिलाकर आठ ही, कुल मिलाकर दस जो क्षेत्र है वही आर्थिक क्षेत्र में विकसित है, बाकी सब नहीं है। दसवां प्रश्न है, फाल्टा विशेष आर्थिक क्षेत्र कहाँ स्थित है? तो फाल्टा विशेष आर्थिक क्षेत्र जो है वह पश्चिम बंगाल में स्थित है। बात करें अगले प्रश्न की, तो अगला प्रश्न जो है नेक्स्ट चैप्टर का है, यह इकाई पाँच का जो क्वेश्चन है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको बढ़िया से देखिए। और यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। पहला क्वेश्चन है, बिहार में कितने परसेंटेज क्षेत्र में खेती की जाती है? तो लगभग बिहार में साठ परसेंट भाग पर खेती की जाती है, चालीस परसेंट में अदर चीज होता है। राज्य की कितनी परसेंट जनसंख्या कृषि कार्य में लगी हुई है? मतलब हमारे बिहार राज्य में कितने परसेंट ऐसे लोग हैं जो खेती पर निर्भर है? तो लगभग अस्सी परसेंट जो लोग हैं वह खेती पर निर्भर है। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन गन्ना उत्पादक जिला नहीं है? मतलब किस जिला में ईख नहीं होता है, गन्ना नहीं होता है? तो रोहतास में गन्ना नहीं होता है, बाकी ये तीनों जगह होता है। चौथा प्रश्न है, बिहार के जूट उत्पादन में डैश क्या हो रही है? तो बिहार के जूट उत्पादन में गिरावट हो रही है। जूट को हम सुनहरा रेशा भी कहते हैं, आम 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 भाषा में इसको पटुआ भी कहते हैं। अगला प्रश्न है, तंबाकू उत्पादन क्षेत्र है तो गंगा के दियारा में तंबाकू खूब बोया जाता है। अगला प्रश्न है, कोसी नदी घाटी परियोजना कब प्रारंभ हुई? तो कोसी नदी घाटी जो परियोजना है इसका आरंभ उन्नीस सौ बावन ईस्वी में किया गया था। अगला प्रश्न है, गंडक परियोजना का निर्माण किस शहर पर हुआ? तो गंडक परियोजना का निर्माण जो है वह वाल्मीकि नगर में हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार में नहरों द्वारा सबसे अधिक सिंचाई किस जिला में होती है? तो बिहार में जो नहरों द्वारा अधिक सिंचाई होती है वह रोहतास में होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार में कुल कितने अधिसूचित क्षेत्र में वन का विस्तार है? तो बिहार में कुल छः हजार तीन सौ चौहत्तर किलोमीटर क्षेत्र में वन का विस्तार है। अगला प्रश्न है, कुशेश्वर स्थान किस जिला में स्थित है? तो कुशेश्वर स्थान जो है भागलपुर जिला में स्थित है। अगला प्रश्न है, कांवर झील कहाँ है? तो कांवर झील जो है बेगूसराय जिला में स्थित है। संजय गांधी जैविक उद्यान किस नगर में है? तो संजय गांधी जो जैविक उद्यान है वह पटना में स्थित है। नेक्स्ट चैप्टर का अगला प्रश्न है, बिहार में खनिज तेल मिलने की संभावनाएं कहाँ है? तो बिहार में खनिज तेल मिलने की जो संभावनाएं हैं वह गंगा की द्रोणी में है। सेकंड क्वेश्चन है, चूना पत्थर का उपयोग मुख्य रूप से किस उद्योग में होता है? तो चूना पत्थर का जो उपयोग होता है वो सीमेंट उद्योग में होता है, इसके अलावा चीनी उद्योग में भी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पायराइट खनिज है। पायराइट जो खनिज है कैसा है, धात्विक है क्या अधात्विक है? तो अधात्विक इसका गुड ऑप्शन होगा। अगला प्रश्न है, बिहार के सोना अयस्क से प्रति टन शुद्ध सोना प्राप्त होता है कितना, लगभग कितना? तो 0.1 से 0.6 ग्राम शुद्ध सोना प्राप्त होता है। बात करें अगले प्रश्न की, तो अगला प्रश्न जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कहलगांव तापीय विद्युत परियोजना किस जिला में अवस्थित है? तो भागलपुर जो होगा इसका गुड ऑप्शन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कांटी तापीय विद्युत परियोजना किस जिला में स्थित है? तो कांटी तापीय विद्युत परियोजना जो है वह मुजफ्फरपुर में स्थित है। बात करें अगले प्रश्न की, तो अगला प्रश्न है, बिहार में बी एच पी सी द्वारा बृहत परियोजनाओं की संख्या कितनी है? तो इसका गुड ऑप्शन होगा सेवन होगी। अगला प्रश्न है, बिहार में कार्यरत जल विद्युत परियोजनाओं की कुल विद्युत उत्पादन क्षमता कितनी है? मतलब बिहार में जो कार्य करने वाले जल विद्युत परियोजनाएं हैं वह कितना, लगभग में कितना बिजली का उत्पादन करते हैं? तो लगभग में, में चौवालीस दशमलव दो जीरो मेगावाट तक बिजली का उत्पादन वे लोग कर देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार के किस शहर में, बिहार के किस शहर में कांच उद्योग स्थापित है? तो बिहार, बिहार के हाजीपुर शहर में, बिहार के हाजीपुर शहर में सबसे अधिक कांच उद्योग स्थापित है। अगला प्रश्न है, सिगरेट का कारखाना कहाँ है? तो सिगरेट का जो कारखाना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वो मुंगेर में है। सिगरेट का कारखाना कहाँ है? तो मुंगेर में है। अगला सवाल है, रेल वर्कशॉप कहाँ स्थित है? तो रेल वर्कशॉप जमालपुर में स्थित है। अगला प्रश्न है, खाद कारखाना कहाँ है? तो खाद कारखाना जो है वो बरौनी में स्थित है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, किस नगर में कालीन तैयार होते हैं? तो किस नगर में कालीन तैयार होते हैं? तो इसके गुड ऑप्शन होगा दाऊद नगर। दाऊद नगर में कालीन तैयार होते हैं। अशोक पेपर मिल, मतलब अशोक कागज का जो कारखाना है वो कहाँ है? तो बिहार के समस्तीपुर जिला में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार की पहली रेल लाइन कौन थी? तो बिहार की पहली rail line East India rail मार्ग थी। कौन थी? ईस्ट इंडिया रेल मार्ग थी, जो अंग्रेजों के द्वारा बनाई गई थी। अगला प्रश्न है, पटना हवाई अड्डा का क्या नाम है? तो पटना जो में जो हवाई अड्डा है उसका नाम है जयप्रकाश अंतर्राष्ट्रीय हवाई पत्तन।
अगला प्रश्न है, ग्रांड ट्रंक रोड का राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या क्या है? तो इसका गुड ऑप्शन होगा दो होगा। क्या होगा? दो। बिहार में रेल परिवहन का शुभारंभ कब से माना जाता है? यानी बिहार में सबसे पहले रेल कब चली थी? तो अठारह सौ साठ ईस्वी में सबसे पहले रेल चली थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य पूर्व रेलवे का मुख्यालय कहाँ है? तो मध्य पूर्व मतलब मध्य पूर्व जो रेलवे का जो मुख्यालय है वो कहाँ स्थित है? तो हाजीपुर में स्थित है। अगला प्रश्न है, बिहार की सीमा में रेल मार्ग की कुल लंबाई कितनी है? तो बिहार में रेल मार्ग जो है, पटरी जो है कितनी लंबी है? वह है छः हजार दो दो सौ तिरासी किलोमीटर लंबी है। बिहार में रज्जू मार्ग कहाँ है? तो र से रज्जू और र से राजगीर। तो बिहार में रज्जू मार्ग राजगीर में स्थित है। मंदार हिल किस जिला में स्थित है? तो मंदार हिल जो है वह बांका जिला में स्थित है। राष्ट्रीय पोत संस्थान पटना के किस घाट पर स्थित है? तो यह जो है पटना के महेंद्रू घाट पर स्थित है। बात करें अगले प्रश्न की, तो अगला प्रश्न है 2001 में बिहार की कुल जनसंख्या लगभग में कितनी थी? तो 2001 की बात करें तो बिहार की आबादी कितनी थी? तो 8 करोड़ से कम थी। सेकंड क्वेश्चन है, उन्नीस सौ इक्यानवे से 2001 के दौरान बिहार की जनसंख्या वृद्धि दर कितनी हुई? मतलब उन्नीस सौ इक्यानवे से 2001 में कितनी परसेंटेज की वृद्धि हुई जनसंख्या में? तो लगभग अट्ठाईस दशमलव छः तीन परसेंट वृद्धि हुई जनसंख्या में। अगला प्रश्न है, बिहार में ग्रामीण आबादी कितनी है? तो बिहार की ग्रामीण गांवों की आबादी की बात की जाए तो बिहार में लगभग नवासी दशमलव पाँच परसेंट लोग भी गाँव में रहते हैं। अगला प्रश्न है चौथा नंबर, 2001 में 2001 की जनगणना के अनुसार बिहार में प्रति वर्ग किलोमीटर कितने व्यक्ति रहते हैं? तो 2001 की बात करें तो उस समय 2001 में 2001 की जन जनगणना के अनुसार बिहार में प्रति वर्ग किलोमीटर कितने व्यक्ति रहते थे? तो आठ सौ इक्यासी जो होगा इसका राइट आंसर होगा। सबसे अधिक आबादी वाला कौन जिला है? बिहार में सबसे अधिक आबादी कहाँ है? तो पटना में है। कोई सोचता होगा कि पटना तो राजधानी है, तो पटना राजधानी भी है और प्लस में जिला भी है, तो इसलिए बिहार में सबसे अधिक जो आबादी है वो पटना शहर में है, जो एक जिला के साथ साथ राजधानी भी है बिहार की। अगला प्रश्न है, सासाराम नगर का विकास किस युग में हुआ था? तो सासाराम जो नगर है इसका विकास विकास जो हुआ था वो मध्य युग में ही शुरू हो गया था। अगला प्रश्न है अविभाजित बिहार। अविभाजित बिहार का मतलब इससे झारखंड जब अलग नहीं हुआ था तब की बात हो रही है। तो अविभाजित जो बिहार था, अविभाजित बिहार में एकमात्र नियोजित नगर कौन था? तो टाटा नगर जो था एकमात्र नियोजित नगर था। अगला प्रश्न है 2001 की जनगणना के अनुसार बिहार की नगरीय आबादी कितनी है? मतलब बिहार में कितने लोग शहर में नगर में रहते हैं? तो उसका गुड ऑप्शन जो होगा दस दशमलव पाँच परसेंट जो लोग हैं वह शहर में रहते हैं, बाकी लोग गांव में रहते हैं। बिहार के सबसे बड़ा नगर कौन है? तो पटना जो है, पटना बिहार का सबसे बड़ा नगर है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है नेक्स्ट चैप्टर का है और ये चैप्टर जो है भूगोल का लास्ट है। इस इस वीडियो में भूगोल के साथ साथ आपदा प्रबंधन का भी वीडियो है, क्योंकि आपदा प्रबंधन और भूगोल जो है एक ही बुक में है। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, ऊंचावच प्रदर्शन के लिए हैसवीर विधि का निर्माण किसने किया था? तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लेहमान जो होगा इसका राइट ऑप्शन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्वतीय छायांकन विधि में भू आकृतियों को किस दिशा से प्रकाश पड़ने की कल्पना की जाती है? तो इसका गुड ऑप्शन जो होगा उत्तर पश्चिम जो होगा राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, छोटी महीन एवं खंडित रेखाओं को ढाल की दिशा में खींचकर ऊंचावच प्रदर्शन की विधि को क्या कहते हैं? तो इसका राइट ऑप्शन होगा हैसवीर विधि कहते हैं। चौथा प्रश्न है, तल चिन्ह की सहायता से किसी स्थान विशेष की मापी गई ऊंचाई को क्या कहते हैं? तो उसको हम स्थानिक ऊंचाई कहते हैं। अगला प्रश्न है, स्तर रंजन विधि के अंतर्गत मानचित्र में नीले रंग से किसको दिखाया जाता है? तो नीले रंग को जल को दिखाया जाता है, भूरे रंग को पहाड़ को दिखाया जाता है और आ, हरे रंग को हरियाली को दिखाया जाता है, मैदान को दिखाया जाता है। तो अब हम बात करें, अब चलते हैं हम आपदा प्रबंधन में। तो आपदा प्रबंधन का जो है फर्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन प्राकृतिक आपदा है? आपदा नहीं है, आपदा यानी संकट। इनमें से कौन ऐसी आपदा है, संकट है जो प्रकृति के द्वारा नहीं आती? सुनामी जो है प्रकृति के द्वारा आती है, बाढ़ भी प्रकृति के द्वारा आती है, भूकंप भी प्रकृति के द्वारा आती है। तो इसका राइट ऑप्शन जो होगा आतंकवाद जो होगा, ये मानवीय आपदा है, इसलिए इसका गुड ऑप्शन आतंकवाद होगा।
सेकंड क्वेश्चन है, इनमें से कौन मानव जनित आपदा है? मानव जनित का मतलब मनुष्य के द्वारा होता है। तो सांप्रदायिक दंगे मानव द्वारा, आतंकवादी मानव द्वारा, महामारी मानव द्वारा, इसमें उपयुक्त सभी जो होगा राइट आंसर होगा। थर्ड क्वेश्चन है, सुनामी का प्रमुख कारण क्या है? सुनामी का जो प्रमुख कारण है वो क्या है? तो समुद्र में भूकंप आना सुनामी कहलाता है। यदि समुद्र में भूकंप आएगा तो उसको हम क्या बोलेंगे? सुनामी। तो इस चैप्टर में तीन ही क्वेश्चन था। अब बात करते हैं अगले चैप्टर की, जो आपदा प्रबंधन का है। इस चैप्टर का पहला क्वेश्चन है, नदियों में बाढ़ आने का प्रमुख कारण क्या है? तो जल की अधिकता। जब जल अधिक हो जाएगी तो बाढ़ आनी शुरू हो जाएगी। अगला प्रश्न है, बिहार का कौन सा क्षेत्र बाढ़ग्रस्त है? तो बिहार का जो क्षेत्र है वह उत्तरी बिहार जो है, यहाँ पर हमेशा बाढ़ आते रहता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस नदी को बिहार का शोक नदी कहते हैं? बिहार का शोक नदी कोसी नदी को कहते हैं, क्योंकि कोसी नदी में जब बाढ़ आता है तो बिहार को बहुत ही तबाही तबाही झेलनी पड़ती है। चौथा प्रश्न है, बाढ़ क्या है? तो बाढ़ एक प्राकृतिक आपदा है जिस पर मानव का कोई हाथ नहीं है। अगला प्रश्न है, सूखा किस प्रकार की आपदा है? सूखा भी जो है प्राकृतिक आपदा ही है। छठा प्रश्न है, सूखे की स्थिति किस प्रकार आती है? तो जो सूखे की स्थिति है वह धीरे धीरे आती है, अचानक नहीं आती है। अगला प्रश्न है की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, सूखे के लिए जिम्मेवार कारक क्या है? तो वर्षा में जब कमी होगी तो सुखाड़ जरूर होगा। सूखे से बचाव के का एक प्रमुख उपाय क्या है? तो वर्षा जल का हम संग्रह करेंगे तो सुखाड़ नहीं होगा, मतलब जल बचाएंगे तो सुखाड़ नहीं होगा। तो इस तरह यह चैप्टर भी खत्म होगा। अगले चैप्टर की ओर बढ़ते हैं। अगले चैप्टर का फर्स्ट क्वेश्चन है, महासागर के तली पर होने वाले कंपन को किस नाम से जानते हैं? तो महासागर के जो तली पर जो कंपन होती है उसको हम सुनामी के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 26 दिसंबर 2004 को विश्व के किस हिस्से में भयंकर सुनामी आई थी? तो बंगाल की खाड़ी जो होगा इसका राइट ऑप्शन होगा। थर्ड क्वेश्चन है, भूकंप से पृथ्वी की सतह पर पहुंचने वाली सबसे पहली तरंग को किस नाम से जानते हैं? तो इसका राइट ऑप्शन होगा पी तरंग। क्या बोलते हैं जी? पी तरंग, मतलब प्राइमरी वेव। चौथा प्रश्न है, भूकंप केंद्र के ऊर्ध्वाधर पृथ्वी पर स्थित केंद्र को क्या कहते हैं? तो भूकंप केंद्र के ऊर्ध्वाधर पृथ्वी पर स्थित केंद्र को हम क्या कहते हैं? तो उसको हम अधिक केंद्र के नाम से जानते हैं। क्या क्या कहते हैं? अधिक केंद्र। बात करें अगला प्रश्न की, तो अगला प्रश्न है, भूकंप अथवा सुनामी से बचाव का इनमें से कौन सा तरीका सही नहीं है? तो भगवान भरोसे बैठे रहना ये तो सही नहीं है, बाकी सब काम करना, कुछ ना कुछ तो करना चाहिए, भगवान भरोसे थोड़े ना बैठेंगे हम।
तो बात करें अगले चैप्टर के अगले क्वेश्चन की, तो अगला क्वेश्चन है बाढ़ के समय किस स्थान पर जाना चाहिए? तो हमें बाढ़ जब आती है तब हमें ऊंची भूमि वाले स्थान पर जाना चाहिए। मलबे यानी छत का छत मलबे के नीचे दबे हुए लोगों का पता लगाने वाले यंत्र को हम क्या बोलते हैं? तो इंफ्रारेड कैमरा बोलते हैं। अगला प्रश्न है, आग से जलने की स्थिति में जले हुए स्थान पर प्राथमिक उपचार क्या करना चाहिए? तो उस पर ठंडा पानी डालना चाहिए। ठंडा पानी डालेंगे तो कुछ राहत जरूर मिलेगी। अगला प्रश्न है, बस्ती या मकान में आग लगने की स्थिति में क्या करना चाहिए? तो बस्ती या मकान में जब आग लग जा रही है, भयंकर आग लग रही है, तो उस समय हमें अग्निशामक यंत्र को बुलाना चाहिए। पांचवा प्रश्न है, सुनामी किस स्थान पर आती है? तो सुनामी जो है समुद्र में आती है। तो अब आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, सामान्य संचार व्यवस्था के बाधित होने का मुख्य कारण क्या है? तो केबल का टूट जाना ही इसका मुख्य कारण है। संचार का सबसे लोकप्रिय साधन क्या है? पॉपुलर। तो सार्वजनिक जो टेलीफोन है वह संचार का मतलब यहाँ से वहाँ बातचीत करने का सबसे अच्छा लोकप्रिय साधन है। आजकल आधुनिक युग में मोबाइल आ गया है, लेकिन जब ये किताब छपा था उस टाइम सार्वजनिक टेलीफोन ही था, एक रुपये का सिक्का डालते थे और बात करते थे। तीसरा क्वेश्चन है, सुदूर संवेदी उपग्रह रिमोट सेंसिंग उपग्रह का उपयोग किस लिए किया जाता है? तो इसका उपयोग हम संसाधनों के खोज के लिए करते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन प्राकृतिक आपदा है? इनमें से कौन प्राकृतिक आपदा है? तो भूकंप जो है प्राकृतिक आपदा है, बाकी ये तीनों नहीं है क्योंकि ये मनुष्य द्वारा होता है। दूसरा क्वेश्चन है, भूकंप संभावित क्षेत्रों में भवनों की आकृति कैसी होती है? मतलब जिस क्षेत्र में, जिस एरिया में भूकंप अधिक आता है वहाँ पर जो हम मकान बनाते हैं उसका आकार कैसा होना चाहिए? तो अंडाकार नहीं होना चाहिए, आयताकार उसका आकार होना चाहिए। कैसा आकार होना चाहिए? आयताकार। भूस्खलन वाले क्षेत्रों में ढलान पर मकानों का निर्माण क्या क्या है? तो अनुचित है, वहां पर हम घर नहीं बना सकते, घर बनाएंगे तो हमारा घर जल्दी ही ढह जाएगा। चौथा प्रश्न है, सुनामी प्रभावित क्षेत्रों में मकान का निर्माण कहाँ करना चाहिए? तो समुद्र तट से दूर हट के और दूर ऊंचाई पर करना चाहिए। पांचवा प्रश्न है, बाढ़ से सबसे अधिक हानि किसको होती है? तो फसल को, पशु को, भवनों को, सभी को होती है। छठा प्रश्न है, कृषि सुखाड़ होता है, कृषि किसके कारण सुखाड़ हो जाता है? तो जल के अभाव के कारण सुखाड़ हो जाता है। इस तरह कक्षा दस भूगोल, जिसका नाम है, जिस किताब का नाम है भारत संसाधन एवं उपयोग का पूरा ए टू जेड वीडियो खत्म हुआ। इसी तरह इतिहास, अर्थव्यवस्था और लोकतांत्रिक शास्त्र, जीव विज्ञान, भौतिकी, रसायन शास्त्र, हिंदी, सामाजिक विज्ञान का वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। और यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक कीजिए और अधिक से अधिक शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।